तो फ्रेंट्स आज हम निकल पर मुंगेर ब्रीज घुमने जो की बहुत ही लंबे समय तक इसमें काम चलने के बाद फाइनली ये तयार हो गया है आम लोगों के लिए खोला गया है इस पूल को बनने में लगभग 20 बरस लगा है अब बहुत ही सांदार ये पूल बनके तयार है और ये मुंगेर और खगरिया के बीच ये पूल है जो की रेल एवं सरक पूल दोनों है इसी में तो ये बिहार का इस परकार का तीसरा पूल है जो की रेल एवं सरक को जोडता है एक साथ इस पूल को घुमने हमने सारे दोस्तों के साथ गया है बहुत ही ज़्यादा फन वी किया है कि यह अभी बर्तमान में टुरिस्ट हब बन गया है पूल अभी नया पूल है तो इसे लोग देखने जा रहे है और इस पूल की जो लंबाई है 3.75 किलोमेटर तो की काफी लंबा पूल है तो अभी फिलाल बर्तमान में यह टुरिस्ट हब बना हुआ है आपको देखने से कुछ अंदाजा लग गया होगा कि किस प्रकार का यह हब बन गया है घुमने के लिए हलाकि अभी बड़ी बाहनों को इजाज़त नहीं दी गई इस पूल में कि थोड़े बहुत इसमें काम चल रहे हैं हलाकि छोटे बाहनों को इजाज़त है तो आप भी इस पूल को देखने आप जा सकते हैं और मुंगेर और खगड़िया को यह बहुत यह असानी से जोडता है ब्रीज इस पूल का नाम ओधे प्रेंट्स श्रीकृष्न सेतू है आप मुंगेर गंगा ब्रीज के नाम से भी इसे बोल सकते हैं लेकिन इसका जो रियल नाम है स्रीकृष्न सेतू तो हमने दोस्त लोग के साथ बहुत ही ज़्यादा फॉन किया है और अब देख सकते हैं कि तो कुछ हम इसके सिनेमाटिक पिक्चर आपको दिखाते हैं उन्हें पिक्चर न चाली ज़्यादा लेक्चर आपको देख सकते हैं जर चुछ हम इसके सिनेमाटिक पिक्चर आपको देख सकते हैं